कि भाईयों और बहनों कि आप सब को यहां कि मुंबई में बहुत-बहुत स्वागत और अभी हमें पता लगा है कि विंग कमांडर अभी नंदन जी भी वापस हिंदुस्तान लोटे हैं तो उनका भी बहुत-बहुत स्वागत और जो हमारे CRPF के जवान शहीद हुए और जो हमारे पाइलट्स एयर फोर्स के लोग शहीद हुए उनका आज हम यहाँ याद करते हैं एक तरफ बीजेपी नरेंद्र मोदीजी और दूसरी तरफ कॉंग्रेस पार्टी वो भीया है वो तो है उसके बारे बोलेंगे अच्छा ठीक है भीया एक बार बोल लो चोकिदार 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 तो एक तरफ बीजेपी नरेंद्र मोदीजी हिंदुस्तान के चोकिदार और दूसरी तरफ कॉंग्रेस पार्टी यह जो शहर है यह कोई मामूली शहर नहीं है यह हिंदुस्तान का engine है यह हिंदुस्तान को शक्ति देता है एक प्रकार से यह हिंदुस्तान का दिल है मोधी जी ने 2014 में कहा था कि मैं 100 स्मार्ट सिटी बनाऊंगा बनाने की कोई जरुरत नहीं है ये पूरी दुनिया के सामने दुनिया का सबसे स्मार्ट सिटी यहां है मुंबै कहते है मगर उसको साही तरीके से पहचानना पड़ेगा उसकी सची शक्ती को समझना पड़ेगा और उसकी शक्ती को सपोर्ट करना पड़ेगा जहां भी जाते हैं मोधी जी भाशन करते हैं लंबे- Escape वाईदे किसानों का कर्जा माफ दो करोर युवाओं को रोजगार 15 लाख रुपे बैंक अकाउंट में मिल गया वह यह 15 लाख कोई है यहाँ पे जिसको चौकी दायर जी ने 15 लाख रुपे डाल दिया बैंक अकाउंट में अच्छा कुछ दिन पहले बजट लोगसभा में बजट प्रेजेंट हो रहा था 15 लाग की बात की थी बजट प्रेजेंट हो रहा था उधर प्यूश गोहिल जी भाशन दे रहे थे हैं मैं बीच में जubenेट बीजेपी के के युख नेने ज़्रम करड़ी कर दि को अजआ मिनट मोदी जी क्यों देखके यह उं को दढ़र दर जढ़र ऐऋं मैंने घार गेजी सवर्छा वाल यह क्या हुआ यह पांच मिन्ट था जाintérieur एतिहासिक काम किया होगा जबर्दस काम किया होगा कि इनके सब के सब MP अपने प्रधान मंत्री के और देखकर पांच-साथ मिनट ताली बजा रहे पता लगता है हिंदुस्तान के किसानों को सत्रा रुपए दियें दिन के मतलब एक परिवार को सत्रा रुपए एक व्यक्ति को साड़े तीन रुपए और उदर धड़ा धड़ तालिया बज़ी है नरेन नमोदी के और देखकर भाई आई चीए ताली नी बजाई तो यह मारे गाहमें ताली नी बजाई तो यह मारे गाहमें आप वानि लंबानी को 45,000 करोर रुपए बैंक का करदा दिया उसके बाद एक चेल से कॉंट्राइक चीन कर एक व्यक्ति को 3,000 करोर रुपए जेब में डाल दिये और लोग सबा में साड़े तीन रुपए देने के लिए ताली बजा रहे है और पाच्मेंट ताली अरे भाईया जब आपने उसको 35,000 क्रोर रुपए दिये अब ते ताली क्यूनि बजाई आपने तब चुप की उसके आप लोग देश को आपने क्यूनि बतागा कि हमने चौर को 30,000 क्रोर रुपए दिये देश को आपने ये क्यों ने बताए कि नीरभ मोधी को महुल चौक से को 35,000 क्रूर रुपए दिये देश को आपने क्यों ने बताए कि विजए मालिया को 10,000 क्रूर रुपए दिये देश को क्यों ने बताए कि ललत मोधी को करूर रुपए दिये मगर जब सारे तीन रुपए आप हिंदुस्तान के किसान को एक व्यक्ति को सारे तीन रुपए दिन का देते हो तो धड़ा धड़ धड़ा धड़ बेटकू बनाने के लिएक ताली पह जाते हो देखिए सीदी से बात है आपको जूट सुनना है तो आप गलत चगे आये हो अगर आपको जूट सुनना है आप चौकीदार की मीटिंग में चले जाएए वहां जो आपको जूट सुनना है सुनलो कोई कमी नहीं है 15 लाख, 20 लाख, 50 लाख, 2 करोड रोजगा जो सुनना है सुनलो वहां पे सचाई सुनने है यहां हो मन की बात सुनने है वहां जाओ, काम की बात सुनने है यहां हो और मैं आपको काम की बात बताता हूँ पंद्रा लोगों को 16 को नी 15 को देश के चौकीदार ने साड़े तीन लाख करोड रुपे कर्जमाद करके दिया है अभी आठ लाख करोड रुपे और बचे है वो नहीं दे पाए क्योंकि पैसा खतम हो गया मगर पिछले चार साल में साड़े तीन लाख करोड रुपे कर्जमाद किया है किसका किया हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों का और मैं मुंबाई के चोटे वेपारियों से स्मॉल मीडियम बिजनस वालों के पूछना चाहता हूँ अरे भाईया उनका साड़े तीन लाख करोड रुपे माद किया आपका कितना किया गारावी के जो छोटे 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 बिजनस चलाने वाले लोग हैं उनका नरेंद्र मोदी ने कितना कर्जा माद किया किसानों का नहीं किया ठीक है हमने बद्व प्रदेश राधिस्तान चतिसगर करनाटक पंजाब में किया हमारी सरकार बनेगी उनका कट डालेंगे कोई बड़ी बात नहीं है मगर मैं मुंबई में पूछना चाहता हूँ आप से पूछना चाहता हूँ इस शहर में लाकों युवाव ने एजुकेशनल बैंक लोन लिया है लाकों चोटे चोटे बिजनसमेन ने बैंक लोन लिया है सपना पूरा करने के लिए अपना भविश्य बनाने के लिए मैं आप से सीधा सवाल करना चाहता हूँ उन पंद्रा लोगों ने सारे तीन लाक क्रोर रुपे हिंदुस्तान के सरकार से कर्जा माफ करवाया है हिंदुस्तान के युवाव ने क्या गल्ती की है कि चोटे बिजनसमेन ने वियापारियों ने क्या गल्ती की है कि चौकिदार उनका कंजा माफ नहीं कर सकता है यह दो हिंदुस्तान बनाना चाहते है एक अनिलम्बानी वाला अभी मैं एरपोर्ट चाहा हूँ प्राइवेट हवाई जाज वाला उस हिंदुस्तान में 20-25 लोग है नाम जानते हो अनिलम्बानी यह मैं उल्चोक्सी नीरभ मोधी 15-20 लोग है कर्जा माफ करवाना है दो मिनट में कर्जा माफ हो जाएगा जमीन चाहिए जमीन आज़र हो जाएगी बिजली चाहिए बिजली मिल जाएगी पानी चाहिए पानी मिल जाएगा और दूसरे हिंदुस्तान में, हमारे हिंदुस्तान में किसानों आतमतिया करो अपना पैसा बीमा के लिए दो अने लंबानी की कंपनी को दो और जब आंदुई आएगी तुफान आएगा नुकसान होगा उसके पैसे बनेंगे, आप भूके मर जाओ आप छोटे दुकानदार होना, मैं बताता हूँ, आठ बज़े रात को नरेंद्र मोदी जी आएगे टीवी पाएँगे चोकिदार जी, कहेंगे मित्रो मित्रो मेहुल चोकसी को कहेंगे, मेहुल भाई और आपको कहेंगे मित्रो काले धन के खिलाफ लड़ाई लड़नी है, अब एक काम करो हिंदुस्तार के सब से सब, सब के सब हमी इमांदार लोग किसान, मजदूर, छोटे दुकानदार त्यार हो जाओ अपने जेब से अपना पैसा निकालो बैंक के अंदर डालो आपका समय कीमती नहीं है लाइन में ख़रे हो काले धन के खिलाब लड़ाई है काला धन मिटाना है सब को ख़़ा कर दिया मैं पूछना जाता हूँ आपसे क्या अने लंबानी खड़ा था लाइन में देखा आपने उसको नीरब मोदी मेउल चौकसी ललित मोदी अने ना वो लोग पता है कहां थे वो लोग जब आप लाइन में बैठे थे वो प्राइवेट हवाई जा जा रहा है उसमें प्राइवेट हवाई जा नोड़ रहे थे बैंक के पीछे बैंक के पीछे वाले दर्वाजे से अंदर एसी कमरे में बैठे आप लोग लाइन के सामने बाहर उनका काला धन सफेद हो रहा था चौकिदार ने किया चौकिदार ने किया और जो पैसा आपकी जेव से निकला उस पैसे से नरेंद्र मोधी जी ने 50-60 लोगों का कर्जा माग किया है उसके बाद कहते हैं अभी हिंदुस्तान को थोड़ा और बदलना है अभी बात नहीं बनी चलो गबर सिंग को लाते हैं गबर सिंग टाक्स लाए अब आप जाईए मुंबाई के किसी भी दुकानदार के पास चले जाईए किसी भी चोटे भी अपारी के पास चले जाईए उससे पूछिए भहिया यह जो गबर सिंग टैक्स है जी एस्टी है इससे किसका फाइदा हो रहा है इस मीटिंग के बाद आप जाना किसी भी दुकान में चले जाना उससे पूछना भाई एक बात बताओ राहुल गांदी आया था उसने हमें का जाके दुकानदार से पूछो किसका फाइदा हो रहा है मैं गैरंटी करके कह दूँगा आपको कह रहा हूँ आपको सब के सब दुकानदार सब के सब छोटे अभी अपारी आपको कहेंगे इंकम टैक्स डिपार्टमन और हिंदुस्तान के सबसे बड़े 15-20 उद्योग पतियों का फाइदा हो रहा है Amazon का फाइदा हो रहा है विदेशी कंपनियों का फाइदा हो रहा है हमारा नुक्सान हो रहा है और अगर आपको कोई दुकंदार मिल जाए जो आपसे कहें कि यहां भाईया GST से हमें फाइदा हो रहा है उसे मेरे पाद भेज देना मैं उसे मिलना चाहता हूँ यहां पर आपके स्रम तोड़े जाते हैं बिना पूचे आपको परे कर दिया जाता है कितने स्क्वाइर फुट का मकान मिलता बताओ कितने स्क्वाइर फुट का मकान मिलता आपको तीन स्क्वाइर फुट का मिलता है ना दोसो पचास मैं आपको बताता हूँ अची तरह सुनिये मध्यप्रदेश रादिस्तान चट्टिस गड़ में मैंने साब बोला देखो भईया किसानों का कर्जा माफ दस दिन में होगा मैंने कहा कि चोकीदार पंदरा साल पंदरा साल गुजरात में राज की हैं पांच साल यहां पे रेसकोज रोड में बैटे हैं उन्होंने आपका काम नहीं किया कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आईगी दस दिन लगेंगे दिन लेना आप एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस और पता लगा और हिंदुस्तान को पता लगा कि जब कॉंग्रेस पार्टी कुछ कहती है दस दिन की बात करती है तो दो दिन में करके दिखा देती है स्लम रिहबिलिटेशन अथॉरिटी आज आपको 250 स्क्वेर फूट का मकान देती है आप दस दिन याद रखो कॉंग्रेस पार्टी की सरकार आएगी दस दिन के अंदर 500 हो जाएगा आप गिनना आप गिनना एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आथ, नो, दस मैं आपको गैरंटी करना हूँ मैं याद दस कह रहा हूँ असलियट में दो होगा मजाग बना रखा है मजाग बना रखा है पंद्रालाग रुपए का सूट पहनते हैं अन्य लंबारी से गले लगते हैं एचेल से पेरा चोटे हैं, पैसा चोरी करते हैं अन्य लंबारी के जेब में डालते हैं चोर है और देखिए, आपने देखा होगा आपने देखा होगा चोकिदार सिर्फ चोर नहीं है चोकिदार ढर्पोक भी है आपने देखा होगा पार्लमेंट हाउस में राफाइल की बात चली राफाइल की बात चली हमने चार सवाल पूछे भाईया एचेल से आपने कॉन्ट्राक क्यों लिया अन्य लंबारी ने हवाईजान भी बनाया उसको क्यों दिया पैंतालिस हजार क्रोड रुपा का कर्जा है उसको क्यों दिया देड़ घंटा मोधी जी ने भाशन दिया भाई उसके बाद देड़ घंटा हमने राफाइल पर सवाल पूछे कभी नरेंडर मोधी यूं करे कभी यूं देखे कभी यूं देखे कभी यूं करे आख में आख नहीं मिला पाए और में अपनी बात नी खर रहा हूँ हिंदुस्टान की जंता पूरी के पूरी टी-वे में देख रही थी कि नरेंद्र मोधी हिंदुस्टान की जंता के आख मैं आख यह इस चोकिदार जी कि सचाई कि वो के जड़े लुटे लुटकर नहीं नहीं सब्सक्राइब है